नमस्कार आदाब, क्राइम पिट्रोल सतर्क के आज के इस एपिसोड में मैं अनूप सोनी आप सब कर स्वागत करता हूं किसी भी इंसान के लिए उसका घर, उसकी छोटी सी दुनिया, उसकी जिन्दगी होती है यह वो जगह होती है जहां इनसान अपने आपको सबसे ज़्यादा सुरक्षित महसूस करता है और अक्सर ऐसे में हम खत्रे को भाप नहीं पाते और जुर्म का शिकार हो जाते हैं किसी बदेंस जिल्म का और वाबंगों sih अपी बदेडों आए जियो भाभी य Lamb, सभ। है रवाबंगी बदे जियो भाभी वाबेडिका लुड़र कहुड़ी को भाभी वह कॉ हापी गॉसी बदेंस खरत स्यां जिके अशत में में भाभी तो ये खास तुम्हारे लिए मेरी तरफ से अब ये बताओ तुम्हें क्या चाहिए डार बास मजाग कर भी हो गया भावी भावी कल भावी ने आपके लिए इतनी बड़ी सर्प्राइस पाटी रखे शहर के बहुत बड़े-बड़े लोग आ रहे हैं और आप कैसे बाते करें हैं मुझे डाइबॉस चाहिए मतलब चाहिए और अगर एसा नहीं हुआ तो आप सब चानते हैं कि मैं क्या कर सकती मुमी आप टेंशन मतलो मेरी क्लाइन से मीटिंग है मुझे जाना पड़ेगा और पापा के तरह कोई गवर्मेंट जॉब तो है नहीं कि 9-6 की नौकरी करो और फिर आराम अरे बिटा रात के आठ बजे है मीटिंग तो कल भी हो सकती है ना मॉमी आप समझते नहीं हो सकसेस्फुल होने के लिए थोड़ी एक्स्टर मेहनत करनी पड़ती है अच्छा मैं जा रही हूँ मैं आपको आने के बाद कॉल करती हूँ बाई ठीक है बिटा अपना धहां है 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 मैं मनीश मितल है मुझे लगता है हम कहीं मिल चुके हैं है मैं विश मेले होते हैं बाद भी मैया है नाइस तुमिट यह प्रश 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 अच्छ जाने अच्छ लिए अजर्ट यह श्रीतल जी मैंने आपकी केस, हिस्ट्री और एविडियन्स देख लिये हैं बड़ सोविट उसे, इस नोट वरी स्ट्रॉंग अब देखना है कि इस बेस पर हम आपके तरफ से उनके खिलाफ कितना स्ट्रॉंग केस बना सकते हैं विजय जी मैं जानती हो, इतना सब काफी नहीं है पर मुझे किसी भी हालात में डिवास चाहिए मैं बस उसकैज से छुटका रहा चाहती हूं, प्लीज ओके, कुछ करता है हाँ पापा, यह जॉब बहुत अच्छी है यहाँ बहुत कुछ सीखने में मिल रहा है और आप देखना मेरा प्रमोशन मीना बहुत जल्दी हो जाएगा चलो अच्छा है पर मैं तुस्से नाराज हूँ तेरी मा बता रही थी कि तो मेरा नौ से पांच के सरकारी नौगरी का मजा कोड़ा रही थी तुम दोनों मा बेटी मिलकर मेरी पीट पीजे मेरी बहुत चुगले करते हो है मैं आप दोनों को बहुत मैस कर रही हूँ अच्छा ममी वो मैने पैसे भिजवाए थे आपने चेक किये ना हाँ मिल गए बस इसी तरह तरग्गी करती रहे और तेरा काम अच्छ से चलता रहे जैसी टाइम मिले मिलने आजाना हा बहुत जल्दी आउंगी अच्छा ममी एक इंपॉरेंट कॉल आ रहा है मैं आप लोगोसे बात में बात करती हूँ बाई लव यू हेलो लव वर लुदा लयकू झाल झाल श्रितल जी गैस वाट बदाई ओ, डिवोस फाइनल हो गया है और यह लिए मने में आपको पचास लाक रुपे मिले हैं और साथ में सेटलमेंट में एक बंगलो और एक कार भी हैपी? यस थांक यू सो मच विजय जी पर इरी आजादी के आगे इसब कुछ भी नहीं है यद स्टिल थांक यू सुमच आप नहीं होते ना था यह कर रहो इस चोड ने मेरे पैसे दितना खर तु भर दिया है लेकिन याद रखना यह पैसा तुझे अभी हसब नहीं होगा छोड़ो हलो मिरसा क्या हर रहा है क्या हर रहाए है लेखो हांके याद गुन्या करेया देखो थेखो ने है यह चोलूगा नहीं हिज़ा देखो दूँगा निहीं तुझा मै लेखेशा सब्सक्रां शीटन जी, आ रिए यह पे यह हरेसुप शूदू कल रहात माया ने मैसेज किया है कि उन नहीं नौकरे के लिए दुबाई चली गई अरे ऐसे किसे अच्छा में बिना बता है रुको मैं उसको कॉल लगाता है हाँ चली लगाईए ये लड़की बिना क्या हुआ गंटी बज़री है पिटा मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा मैं तेरी तलाग पर क्या कहूं पता दे क्या हो गया तुझे आजकल साल पर तेरी शादी को हुआ नहीं और मा नरेश से शादी करना मेरे जिंदगी की सबसे बड़ी भूल थी अब मैंने वो भूल सुधार लिये अब क्या करूंगी अब सबसे पहले अपनी आजाद जिंदगी जीओंगी उसके बाद एक अच्छी सी नौकरेट होगी मा मैंने बहुत सारी जगे ना रेजियोमेज दे दी आपको पिटा वो बहुत बड़े लोग है संबल कर रहना मा तुम बिकार में चिंता कर रही हो कुछ नहीं होगा मुझे अब देखना अब मेरी लाइफ बिलकुल सेट है हाँ मा में कोशिश करूंगी जल से जल टिकेट्स मिल जाए तुम बस अपना सारा का सारा समान पैक रखना होके बाई आपका पार्था ले नहीं पर मैंने कोई पार्थान मंगवाए ही नहीं है आप शीटल लादा हैना हाँ तो फिरिया-पका यह पकड़िए इसको नही पर मैंने कोई पार्थान मंगाया ही ही तो मैं कैसे लुह इसे मेरे पास इतना ट defe27 PAKड़िए अजीब सबर्दस्ती है, नहीं मंगा है देने अलो सर्पेट में चाकू से तीन बर वार किया गए ऐसा करो बहर के कोनी कोनी में, दर्वाजे पर दोर वेल पर सब जेके से फिंगर्प्रिंट फिंगर्प्रिंट लो और आसपड़ोस पूछ आश करो देखो, परोसियों ने किसी को आते जाते देखाए क्या सर्थ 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 याप परोस में उड़त ने बताया कि मर्डर का पता चलेगी कुछ टाम पहले उसने एक कुरियर वाले को यहां आते बेरे गाते शकल देखे उसने? नहीं सर्थ उस कुरियर वाले ने मुपे रुमाल बांदा था सर्पे क्या है इसलिए शकल नहीं देख सर्थ शालमी श्रिवास्ता से मेरी बात हुए इसने मुर्डर की इंफरमेशन देथी उसने यह बताया कि शीतल कुरिजन पहले ही आशिप्ट हुई और नरेश लडड़ा जो की बिल्डर है वो उसका एक्स हस्बेंड है और कुरिजन पहले उनका डिवोर्स हो गया ठीक है बोड़ी पोस्पाट अपके लिए पिज़ो सौ अमना रिष्ट मिलका रते हैं एक महीने पहले आपका और शीतल का डिवोर्स हो सेटलमेंट में उसने इतना वड़ा घर लिया पैसे भी लिये होंगे मार्किट में आपकी रेपिटिशन खराब हुई वो अलग अब आप ही बताईए यह वज़े कम है आप पर शक करने के लिए कि आपने ही शीतल को मारा है या फिर मरवा है देखिए मेरा जो नुकसान होना था हो चुका उसका मड़र करवाना से मुझे क्या मिलेगा और ऐसे भी डिवोर्स मैंने नहीं उसने मांगा था मुझसे और वो भी तब जब हम उसका बड़्डे सेलिबेट कर ले थे तुहें क्या चाहिए डाइबस उसने मांगा और आपने दे दिया हम ठक चुके थे इसके टॉर्चर से अब मुझे पता चल गया था कि मुझसे नहीं मेरे पैसो कुछ आती थी उसका मडर का सुल के बुरा तो लगा लेकिन उससे ज़्यादा मुझे सुकून भी मिला है कि आप वो हमें परिशान तो नहीं कर पाएगी वनना जब से शादी कर के आई थी तब से हमें सिर्फ हर से दुख दिया था था खाना ठीक नहीं बना रही हूँ मैं हां? और सबसे खाने में क्या प्रॉब्लम? अपने स्वाद के लिए जरूरी है किसी की जान ली जाए मेरा मतलब है शितल की हम कुछ अफोर्ड कर सकते है और तुम लड़ा खांदान की बहु हो सबस्सरां रिज्त थें मुझे नe cellular नाईते है नहीं खाना खाना नहीं खाना ना फिक दो इस खाने भी हो अमें लगा कि समय के साथ उन्हां समझ जाईगी हमने उने कभी नहीं हो ठीनग हो नई दिया कि भू हमारे स्टेठस की नहीं है अब भाबी, क्या करे हो? काट क्यू रही हो? तेरे चुने के बाद में, अब मैं इसका पोचा भी नहीं बना सकती. और रही बाद शाशन की, तो वो मुझे तेरे जैसी बहनजी से सीखने की कोई ज़र्वत नहीं. जिसके पस पैसा तो बहुत है, पर ओडने पहनने की ज़रा सी एकल है. आप लोग इतनी शराफत दिखा रहे थे और वो बत्तवीजिया करती जा रहे थे. क्यों? शायद उनकी नजर सिर्फ हमारे पैसो पर थे. परना वो प्रीतम से ऐसी बात नहीं करते. सर को पता ना? सर को बता. क्या हुआ? भाईया, वो कुछ महीने पहले की बात है. भाईया काम से बाहर गए हुए थे. और शीतल भाभी मेरे रूम में आई. जी भाभी, क्या गावा में पता ही है? कुछ नहीं, वो मैं बोर हो रही थी, तो मैंने सोचा, तुम्हारे पास आके थोड़े टाइम पास करूँ. क्या कर रहे हो तो? वाव! कितना सुन्दर कॉम्पलेक्स है. काश ऐसे ही कॉम्पलेक्स मेरा भी होता. ऐसे हो सकता है. अगर तुम चाहो तो? हावावी, मैं भाईया से बात करूँ ना. उन से उस दिन बड़ी मुश्किल से मैंने पीचा छोड़ाया. भाईया को बताने से डर लगा. इसलिए मैंने दीपा से शेयर किया. वो ये सब चाल चला करती थी. सुना आपने, कितनी घटिया और थी. एक तो मैं इस बात से निक करता हूं, सर. हमें परिशान मत किजिए. हमारा उसके मडर से कोई लेना देना नहीं है. सर, अगर ये लगना फैमिली सच कह रहे हैं, तो शीतल बहुत ही मकार और धुके बाद हो रहा है. मिश्रा, कितने लोगों को जाते हो जो सामने से अपनी गलती मानी? वैसे भी ये स्टोरी की एक ही साइड है. शीतल की साइड तो हमने सुनी नहीं है, जो उसकी माह में बताई की. शीतल बहुत अच्छी लड़की थी, और ये शादी भी उसने अपनी बर्जी से की थी, सब कुछ ठीक चल रहा था. मेरी समझ में आज तक ये बात नहीं आई, कि उसने डिवर्स क्यों ले लिया? क्यों ले लिया मतलब? उसने आपको नहीं बताया था? कहां बताया? कहां मिली वो उससे? हमेशा भून पर ही बात होती थी. और जब भी मैं उसे पूस्ती, तो वो ये ही कहती थी, कि वो जो कर रही है, सब ठीक है. मिलूँगी तब बताऊ की. लेकि उसके नौमत ही नही आई. उससे पेले ही वो उझे चोड़ के चली गई. ठीक है. फिलाल के लिए आप जा सकती है, जरूद पड़ी तो अपसे फिर कॉंटक करेंगे. ठीक है, सब. क्या हुआ? मैंने फॉन उठाया क्या? रे, फोन तो तब उठाएगी जब वो नंबर लगेगा. उसको तो फोन ही स्विच ओफ आ रहा है. क्या हो गया इस लडगी को? पाँच दिन हो गए. दुबाई से सिर्फ पोटा मेंज रही है. याने के कम सक में एक कॉल तो कर ले? रे, यह भी तो हो सकता है कि इंडिया का नंबर वहां काम ना कर रहा हो और वहां का नंबर लेने में टाइम लग रहा हो. एक बार और पोशिश करो. तुम सब ठीक होगा. तुम जाओ. एक ग्लास पनी लेका हो मेरे लिए. Sir. Amishra. Sir, शीतल के खर के फोरेंसिंग रिपोर्ट के मुताबिक उसके घर में सिर्फ उसी के फिंगर्प्रिंट्स मिले. उसके घर में किसी भी सामान पे, इनफेक्ट दोर बिल पे बी किसी और के फिंगर्प्रिंट्स ने मिले. इसका मतलब जान बुचकर फिंगर्प्रिंट्स मिटाये गए. शीतल उस घर में कुछ महीनों पहले शिफ्ट हुई थी. लेकिन इस टाइम में भी कोई ना कोई तो घर में आया होगा, किसी ने तो दोर बिल बजाई हो. मतलब यह है कि जिसने भी उसे मारा या मरवाया है, सोची समझी प्लानिका. सर, सर, शीतल की पोस्पार्टर रिपोर्ट सागी है. सर, इसके मताबक उसके मौत दुफायर एक से तीन की बीच में हुई. और चाको से तीन भार पेट में वाड किया गया. पर मौत से पहले रेक्रेस, सेक्षिन और सौल रसे ऐसा कुछ भी नहीं लग रहा है. मतलब पी-म रिपोर्ट से भी कोई खास हल्प नहीं है. सर, मैंने शीतल की बेग्राउंड पर चेक है. शादी से पहले हैं तलाग के बाद, उसका कोई भी अफ़ेर वगरा भी नहीं था. शीतल का एक सफिवें नरेश लड़ा और उसके भाई-बेन. उनके कॉल रिकॉर्ट से मोवाईल लपेशन? सर, अब तक नहीं आई. मत जल्दी आजाएं. सर. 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 आप तक अब नहीं जो करें. मुर्मिला सर्मा सर. सर, हमेरण से आएं सर. सर, हमारी बेटी माया सर्मा. यहां दिली में एस सेरिय में रहती है, सर. वो पिछले एक अपते से मिसिंग है, सर. और अब तो फोन भी उसका होफ़ार आए, सर. गब रहे में? सिंग? सर इनकी कम्लेंट लिखो लड़की की पूरी डीटेल्स दो और ऐसा ही राना से बोलना जैसी आए तो फॉलॉब उप करें ओके सर साथ इस पेटी को डौद दीजिए आप पेकर मत कीजिए अब अब अपनी कम्लेंट लिख आई उस दिन नरेश ने शीतल को सर उसेतना मजबूर कर दिया क्या कर दो अब वकीवा? वटील उसे फैमली कोट में पती-पती के जगले सुनते आरा हूं अगर शीतल के केस को सुनकर मेरी भीरों काम भी थी शादी हुते ही नरेश coop' भी नौकरों को काम से निकाल दी, इतने भड़े घड़ का जाड़ू पुझा, साफ सफाई, खाना बनाना, सब अकेली मैं ही करती थी, पर इतना भी काफी नहीं है उसके लिए, रोज मुझे परिशान करने के नहीं नहीं तरीके निकाल लेता है, और फिर एक दिन, यह क्या है दाला यह पानी है, यह तो रोज रोज यह खास कुष खाके नहीं बोरू चुपा हूं, और कुछ और नहीं बना सकती गया, चिकन मठन कुछ, अब यह रोटी भी कच्छी है, माई के से तुम कुछ सीख भी के नहीं है हो क्या, माने कुछ सिखाया ने तुमें, क्यों मैं, मै खाना ठीक नहीं बना रही हो क्या, यह यह बनाया है तुमने खाना, हाँ, और सबजी खाने में क्या प्रब्लम है, जरूरी है अपने स्वात के लिए किसी की जान ली जाए, अपको मेरे हाथ का खाना अच्छा नहीं लग रहा था तो आप मुझे अकेले में बोल देते, इस अपने भाई बहन के सामने मेरी बेज़दी करने की क्या जरूरत थी? किया अखबस कर रही हो? क्या मैं इतलब भाई बहन? मैं सही तो बोल रही हूँ, आप तिनो भाई बहन जब देखो, मुझे निचा दिखाने की कोशिश करते हो, मेरी बेजदी करते रहती है तुमकर पड़ाई न, जबान खिच लोगा मैं, निकल! अरे, अरे, भाभी, आप रो क्यो रही हो, हाँ? अरे, मैं कह रहा हूँ न, चुप हो जाओ, चुप हो जाओ. क्या कर रहे आप, हाथ अटाएए. अरे, हाथ अटाओ? अरे, मैं तो हाथ अटादूंगा भाभी, और भाया, शाम को जिसको ला रहे हैं आप से मिलाने, उसका हाथ कैसे हटाओगे? क्या? नरेश, तुम अपना काम निकलवाने के लिए, मुझे किसी ओफिसर के साथ सोने के लिए बोल रहे हो. नरेश, बी वी उ में तुम्हारी! इलामत! तुझे क्या लगा रहे? मुझ जैसे बिल्डर ने, तुझ जैसे गरीब से शादी विहार में पागल होकर की है. तुझ जैसे को में घास भीते ही रालता है. अच्छे लबी, ठीक है सुझे, जाता नाटक मकर, जल्दी से तयार हो जाए. और सिर्फ आज याद रखना, मुझे उसे सिर्फ कुछ करना है. ताकि वो पचास करोर का कॉंट्रैक्ट मुझे दे दे. और कुछ ने, समझीए, सिम्पल है. नहीं, मैं ऐसा कुछ भी नहीं करने वाली. क्या बढ़ी तो? क्या बढ़ी? भाया! क्या कर रही हो? क्या चाहते हो? अफिसर का मूड खराब जे, इसके सुजी वी शकल को देखके वो कॉंट्रैक्ट हमारे हाथ से निकल जाए? समझा इसको. जल्दी से तहियार हो जाए. मैं तो जान से दाईगी है. अभया तहियार हो जाप्लिंस. चैस, सोनी की मुर्गी निकली. देखना ये मुर्गी हमें एक नमबर बनाएगे, एक नमबर. एक भी कॉंट्रैक्ट मैं किसी और के हाथ लगने नहीं दूँगा. जब तक तु है, तब तक हम है. अगर हमें बच्चा हो जाए तो शायद वो बदल जाए. क्या? बच्चा, तुरे दिमाग खराब हो गया क्या? नरेश, हमारी शादी को आट महीने हो गया है. अब तो माँ भी बच्चे को लेकर पूचने लगी है. ने भाड में जाए ते निमाँ. बच्चा बदा करके तेरा फिकर नहीं खराब करना है. बच्चा ने पैसा चाहिए, बिजनेस आगे बढ़ाने, समझी? अब नरेश, मेरे बढ़ाए. शुपकर, आगे इस बार में कुछ बात नहीं होगी. चल, साइड़. कुछ सूचों से नहीं तो दंदा चौपट हो जाएगा. वो पुलिस वाला पैसे से भी नहीं मानेगा. ठीक है, मैं कुछ करता हूँ. सुन, एक पुलिस वाले ने नाक पे दम कर रखा है. तुझे असे खुछ करना होगा. मैं ये सब और नहीं करूँगी. और अगर तुमने मेरे साथ जबलदस्ति करने की कोशिश की, क्या भूली? शीतल ने उस पुलिस वाले के साथ की बातचीत की रिकॉर्डिंग कर ली थी. और घर जाकरके नरेश को सुना दिया. जिसमें पुलिस वाला खुद मान रहा था कि नरेश शीतल को मजबूर कर था दूशों के साथ सोने की. वो रिकॉर्डिंग सुनकर नरेश ने क्या किया? दरअसल उस शांप शीतल का बर्थडे था. तो इन तीनों भाई बहन ने मिलकर उसे सर्प्राइस पार्टी दिया. वो लोग उसे हमशना यूज़ करके वो रिकॉर्डिंग डिलिर करवाना चाहते थे. अगर शीतल ने साफ साफ के दिया कि उसे डिवोर्स जाए. वो रिकॉर्डिंग अभी का है? नरेश के पास थे. वो इसी शर्त पर डिवोर्स के लिए तयार हुआ था. कि शीतल रिकॉर्डिंग उसे वापस कर देगी और जितनी भी कॉपिया है वो सब डिलिर कर देगी. और अगर देखा जाए तो इस हिसाफ से नरेश के खिलाफ बोई भी सबूत नहीं है. तो उस पुलिस वाले का नाम क्या था? सर वो आप चानते हैं कि मैं बता नहीं सकता. लेकिन शीतल के लिए दुख होता है. कितनी मुश्किल से उसे वो सब चीज़ें मिली थी जिसकी वाखतार थी. सर उसके कातिल को प्लीस छोड़ी अगर पर. पुलिस के सामने शीतल की दो छवी आई. लेकिन दोनों एक दूसरे से विपरीत थी. पहली घुसेल बत्तमीज मौका परस्त. जो लाड़ा परिवार ने बताई. दूसरी एक मजबूर असहाय पीड़ तॉरत की. जिससे उसका अपना पती अपने फाइदे के लिए जिस वरोशी करवा रहा था. आखिर शीतल का असली किरदार क्या था. क्योंकि उसे समझे बिना इस केस को समझ पाना बहुत मुश्किल था. लड़ा सामेली का बैगराउंड चेक्टी। पत्ता चला काफी तीड़े लो. कंस्ट्रक्शन बिजनेस में है तो काफी उपर था कॉंट्रक्ट्स. कॉल रेकॉर्स में गुंडे, हिस्ट्री शीटर से इन अब के नमबर्स. और इनके खिलाफ दोका रेड़े की केसे बी रेजिस्टर है. मुबाइल लोकेशन चेकी? जी सर, लेकिन दस तरीकों इन में से किसी की भी मुबाइल की लोकेशन चेतर के घर के आसपास की नहीं. मिश्रा, यह लड़ा नामी बिल्डर है. तो पॉसिब होले कि एक आम इसने किया नहीं करवाया हूँ. इसके लिए इसमें जितने भी गुड़े और हिस्ट्री शीटर है ना, उनको राउंड़ अप कर दें. वो बताएंगे कुछ. सुर, इस्पेक्टर, आप प्लीज उस गाटिया औरत के लिए हमें परेशान मत किजिए. उसे हमने नहीं, उसी के किसी है यार ने मारा होगा, जिसके लिए उसने मुझसे दिवोर्स लिया था. वो एक नमर के जूटी, मकार, और करेक्टर ले सौरक थी. वैसे हमारी इंक्वाइरी में आपका कारेक्टर भी कुछ ऐसे ही आ रहे है. और अगर वो इतनी बुरी थी, तो फिर घर, गाड़ी, पैसा, यह सब देकर सेटल्मेंट क्यो करना पड़? कोट में प्रूव क्यों नहीं कर पाए? अच्छी वोजे ब्लैक्मेल कर रही थी. एक ऐसी चीज को लेकर जिसे मैं कभी बाहर नहीं आने सकता था. और वो चीज उस पुलिस वाले की रिकॉर्डिंग थी, जिसके साथ सोने के लिए आपने उसे बहजा था. किस रिकॉर्डिंग की बात कर रहा है? मैं तो यह एक फोटो की बात कर रहा हूँ. कहां से यह मतलब? आपका कहने का मतलब है कि फोटो फेक है? इड़ा से बात कर रहा है? यह सच है कि मैं इस लड़की के साथ सवया था. लेकिन फोटो किसने कब खीची और शीतल के बास कैसी आए मुझे नहीं कुछा. कौन है लड़की? इड़ा नो. मैं एक कॉन्फेर्ज मीटिंग में गया था. इसके बात कुछ बात्चीत हुई और वहीं थोड़े बद कुछ बात्चीत हुई. इसके बाब इसने मजे रूम में बैग किया. इस लड़की का कुछी का कुछी का इड़ा इड़स? लो. अरश की बात उसे का अलगर या अंगल है. मतलब शीतल का वकीर उसे जितना शरीफ बताने की कोशिश कर रहा है, शाद वो ऐसी है नहीं. विश्रपातेबर वो फोटो में वो लड़की कौन है. वो फोटो खीची किसने है, और शीतल के पास फोटो किसने बेजी है. खीक उस वक्त जब डैवर्स की प्रोसीडिंग चल रहीगा. सर. संत सर. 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 दो दिन हो गए कंप्लेंड कर रहे हैं सर. सर. अमारी बेटी अभी तक मेसी है सर. आपका केस तो ऐसा ही राना देख रहा है. राना कहा है? सर. राना सब तो केस के सिलशले में बाहर गए है. आई आप मेरे सुख. संवल के. एक मिट, एक मिट, दिखाई. यह कौन है? यही तो हमारी बेटी, Maya Sharma. सर. हमारी बेटी Maya, साथ तारीकों नई दिल्ली से दुबई गई थी नौकरी जोइन करने के लिए. यह देखे साफ. दुबई से फोटो भेजती है. पर कॉल करते हैं तो उठाती नहीं है. कॉल बैंक भी नहीं करती है. सर, शुरू में तो एक दो दिन हमने इंतजार किया, कि फोन करेगी. पर बात में तो उसका फोन भी स्विच ओफ हो गया. फिर हम लोग मेरट प्लीस के पास गया, उन्हों से कहा तो उन्होंने कहा कि आपनों दिल्ली जाईए, क्योंकि वो माया दिल्ली मही रहती थी. माया दिल्ली मही क्या कर रही थी? सर, मार्केटिंग में नौकरी करती थी, सर. सब कुछ अच्छा गासा चल रहा था, उसने रहने के लिए घर ले लिया था. और खर्चे के लिए हमें पैसे बेज़ती थी. ममी, मू मैंने पैसे भिजवाए थे, आपने चेक की है न? फिर अचानक साथ तारिक को उसका SMS आए कि उसने नौकरी छोड़ दी है. उसको दुबई में नई नौकरी मिलिया और इसलिए वह उहा जा रही है. जाने से पहले हमसे मिलकर भी नहीं गई. यहां पर किस कमनी में जॉब करती थी? तो सर, यह तो कभी मैंने उससे नहीं पूछा. ठीक है, अभी आप जा सकते हैं. मिश्र, माया के पिशले दो महिने के call records, mobile locations और जितनी भी जानकरी मिल सकती निकालो. उसका social media account, email ID, अब कुस जुढ़ो और अच्छे से चान्बिट करो. सर, नरेश के call record में जिन गुंडों के number थे, उन्हें लेकर आये हैं. साहब, हम गुंडेनी मजदूर लोगे साहब, चोटा मोटा काम कर लेते हैं, पेट पाल लेगे साहब. और नरेश लड़ा के हिस्से की मार खाना भी तुमारे चोटे मोटे काम में आता है? देख, सोच कर जवाब देना, यह न, यह भी मजबूर है. जब इसके आत्म खुजली होती है, तो दोचार की हड़ियां तोड़ने के बाद ही ठीक होती है. सोच लो. साहब, हम लोग नरेश सेट के लिए काम करते हैं. क्या काम? डराना, धंकाना, घर खाली कलवाने जैसे काम साहब. बस इतना ही? सोच के बताना. साहब, वो अपने लिए हमसे लड़की मंगवाता है, साहब. इसको भी लेकर आये थे? नहीं, साहब. हमने तुससे कभी देखा भी नहीं. शीता लड़ा अच्छी है. पसंद है? अच्छील की साहब? नहीं, साहब. मेरा मतलब, वो सेट की बीवी है. क्यों मारा उसे? सेट के कहने पर? नहीं साहब, हमने नहीं मारा. साहब, हम लोग क्यों मारेंगे उसको साहब? तुमने नहीं मारा तो किसने मारा? अब हमें क्या पता किसने मारा साहब? हमार अतुसे कोई वास्ता भी नहीं. वास्ता भी निकलेगा. मिश्रा, मिटालक हो जी, तब तक तोड़ना, जब तक सच नहीं बोड़े सर, माया ने साथ तारी को दुपर दो बजे की दुबई जाने की फ्लाइट की टिकेट निका रही थी पर साथ ता एक उबे 10 बजे उसने ओनलाइन चेक-इन भी किया थी अटलाव उसाही में दुबई जा रही है देखके तो इसे है लगए तेकिन ना ओएरपोट गई ना उसने फ्लाइट ली टिकेट लिया ओनलाइन चेक-इन भी किया तो फिर फ्लाइट के छोड़ भी वह सकता लास्ट प्रेंट उसका मान बर दल गया हो या फिर केसी ने जबरदस्ती उसे जाने से रोका लेकिन दोनों ही केसेज में वह दुबई वाले पिक्चर कहा से है जो उसके अपने माबाब को भेजे थी सर्मने पता किया वह पिच्चर से इंटरनेट से निखा लिगए और उसके माबब को इसलिए भीजा गया है ताकि उन्हें एकीन हो कि माया दुबई में है सारे पुलिस्टेशन में माया के डिटेल भेजी जी सर, सेक्सकेशन अलो, पेसे मिष्रा बोल रहा हूँ? ठीक Sir अरिदाबाद के पास के जंगल में एक माया से मिलती जुलती बॉड़ी मीरी बॉड़ी कफी सड़ चुकी है तो बॉड़ी कफी सड़ चुकी है तो बॉड़ी इंटिपार रहा होगा माया के पेरेंट्स को बुलो शिनाफ प्रसु मुमी, तेखो मेरे टाइटू बनाया है अरे, यह क्या आख शिनाफ बना लिया है कितने सुंदर हाथ थे तेरे मुमी, आजकल का फैशन है रहने तो आप संझोगे ही नहीं कहां समझभाएगी तो यसे हमें चोड कर चली जाएगी सर, सूटकेस के अंदर है बॉड़ी के आसपास कोई सुराख नहीं दो रहा है सर, क्राइम ब्रांच ने यूसफ नम के ब्लैकमिलर को पकड़ा है उसके फोन में शृतल के न्यूट पिच्छस मिलें सर, यह फोटो मुझे प्रतिम ने सेंड किया था, सर प्रतिम लड़ा जी, सर क्यों बेजा था? सर, वो मैं ओलनाइन सेक्स जट वीडियो रेकेट चलाता हूं, सर वहाँ मेरी एक लड़की को यह प्रतिम मिला था, सर सर, जब हमने स्कीं कारी निकाली तो पता चला यह बहुत-बड़ा आसामनी, सर तो हमने से अपने जाल में फसाया, सर, और इसको हमने ब्लेकमिल करना शुरू किया, सर फिर, सर, यह हमारा ATM बन गया, सर सर, मैं यूसूफ को रेगुलरली पैसे दे रहा था एक पर फैसे नहीं दे पाया तो उसने बोला कि घर में किसी फिमेल की न्यूड पिक्चर सेंड करना एकी फोटो बेजी थी और भी बेजी थी सर, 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 एक और बेजी थी अब जो पूछ रहा हूना उसका बिना पिटे सच सच जवाब देना नरेश अपने बिजनेस के लिए और कांट्राइट के लिए शीतल को दूसरे मर्दों के साथ सोने के लिए मज़ूर करता था शीतल भावी अच्छी भावती पर नरेश भाई ने कभी उनकी कदर नहीं करी अपने फाइदे के लिए क्योंकि हम उन पे फाइनेशली डिपेंडेंडेंट थे शीतल जैसे सीधी साधी लड़की विचारी इस नरेश लड़धा जैसे घटिया आदमी के चंगल में फच गई वो ज़के में तर्फ नंबर नाम के फोटोग्राफर का जिसकी पुराने दिली में फोटो स्टुडियो और दूसरा नंबर फेक आईडी पे लिए जिसके साथ मया की अकसल लंबी बाती होगा करती पर वो नंबर नो तरिक से स्विच्ट आप अब तो कॉर नहीं हूआ और अपना रूम छोड़ा था लेकिन शायद हो दुबई गई ही नहीं नी सर अखिरकार मया की पोस्ट मॉटम रिपोर्ट से पता चला के मया को नीन की दवा दी गई थी जिस दिन मया दुबई जाने वाली थी क्या कोई ऐसा था जो उसे दुबई नहीं जाने देना चाहता था क्या कोई ऐसा जिसके राज मया के पास थे जिस इसके साथ जैसी भी तस्वीरें खीची है ना सब पुली स्टेशन में जमा कर एक बाद बता, यह काम माया खुट करती थी या किछी के कहने पद खुदी करती थी साब, खुदी कॉल करती थी, खुदी सारी डिलिंग करती थी और पेमेंट? पेमेंट Cash में होती थी वो खुदी करती थी और कभी कभार महेश नम का आदम ही आदा था वो पेमेंट करने के बद माया से मेरी बात करा देता था माया के call recordsbels साम पुर्णो थे अahn सहर महेश का पता जल गया और जै ठालो सас मैया मैडम जो बोलती है, मैं वो करता हूँ, बहुत सर लोगों को लिफापे पैकेट देने के लिए बोलती थी, मुझे लगा कि अनिल भी इलकाद भी होगा, अब वो कौन है, क्यू है, क्या है, मैं सब उन से नहीं पूछ सकता ना, तू तो कुत्ते जैसे वाफधार अद्मी देख, माया का मर्डर हो गया है, अब भी अगर मूह नहीं खोलेगा ना, तो लंबा अंदर जाएगा तू, तेरे फोन रिकॉर्ड्स, कॉल लोकेशन सब निकाल लिए हमने, जिससे क्लियर है कि 6 तारिक को तू माया के होटल गया था, और बाद में भी होटल के आसपास ही थ जाए मैडम को होटल पर ड्रॉप किया था, जब माया को ड्रॉप किया था वो अकेली थी, उसके साथ कोई सामान वगयरा था, नहीं साब, ठाली हाद में पर्स था बस, तो मैंने शाम को होटल ड्रॉप किया, और गारी वहीं छोड़के अपने एक दोस्त के पास रहने चला साथ में का था कि अगले दी चार बजी आजाना होटल, तो मैं उनको चार बजी लेने पहुच गया, सार, मैडम नहीं आ रही है, अरे, हाँ महश, तुझे बताना भूल गया था, वो तो दो बजी की फ्लैट से दूब ही चली गए, चल देख या रहा चलना, ये तो साथ, इ ये डेल लाग रुपे देनो तेखा, लेकिनो काम होना चाहिए, हाँ जी, काम की मुझे गरेंटी चीए, पर सब, इतने पैसे उन्होंने मुझे लेके कहीं भेजा नहीं, परसल क्या था? वो नहीं पता साल, कब की बात है ये? सब दस मार्च की है, जब मैं गारी की चावी दस मार्च के आसपास के वीजे माश्वरी के सारे कॉल रिकॉर्ड और मुबाईल अपिशन निकाले, सर पता चला है कि वीजे उन दिनो एक नवीन नाम की हिष्टी शीटर के रिगुलर अटच में था, साब वो एक काम के नहीं, तीन काम के पैसे थे, साब, वीजे ने फोन तीसरा बताब, तीसरा, शीतल का मड़र, क्या, तो कैसे लगी मेरी प्लानिक है, मोटिफ सोमज नहीं है, क्यों कि है, माया से पीशे चुडाने के लिए, तर असल क्या होता है कि, जो ये डिवोर्स केस होते है, इसमें हम लोग क्लाइंट को, जादा ऐलिमनी दिलाने के तरीके से हिसकरते है, उन्हें सकेबाद इन से नंबर दो के तरीकों से ही तो पैसे मिलते है, जादा, वरना आप भी जानते है की डिवोर्स जीयो किस में कहा रहा है, अपर मया, वह Τशा पनी मर्जी से एकाम कर घि पाझा भूता है, правильно नहीं साब, इतनी आसानी से पहुंद तेयार होता है। बोला मैंने कि इस सब करने परेजान ही क्या है। किसी साथ सोना थोड़ी है। उसका brainwash किया, समझाया उसको तब जाकि मानी। और हाँ, शादी जहां सभी हो। लेकिन उसके बाद, देख जाना। अगर नहीं साब, वो तो पीछे पढ़के रहे गए। फिर मुझे लगा कि इसका कुछ न कुछ तो इलास करना पड़ेगा। तब ही सड़ली मुझे शीतल के केस से एक आड़े मेला। और मैंने डबल गेम केला। मैंने माया को नरेश के पास ये कह कह बेजा कि इस केस से ना हमें बहुत पैसे मिलने वाले और इतने पैसे कि हम उस पैसे से अपनी नहीं जिंदगी शुरू कर से हैं। और उन फोटों से मैंने शीतल को घर ऐसा गाड़ी सब दिलवाया। इतना तो मैंने भी एक्सपेक्ट नहीं किया था तो मैंने भी अपनी फीस बढ़ा दी। जिसकी वैसे मेरे और शीतल में जगडा हुआ और उसने मुझे पुलिस की धंकी तक दे डाली। फैमिली कोट में नरेश ने शीतल को सब के सामने धंकी दी थी कि और उसे छोड़े गानी। इसी बात का मैंने फाइदा उठाय और एक साथ दोनों को खत्म करने का प्लान किया। तो मैंने माया की साथ तारिक की दुबई की फ्लाइट बुक की उसका ऑनलाइन बॉर्डिंग पास निकाला। ताकि आप लोग जब चानविन करें तो आप लोगों को माया के दुबई जाने वाली बात सच लगे। डालते हैं। मैंने माया का फोन अपने पास ही रखिया था। एक रात पहले ही इसके घरवालों को मैंने मैसेज कर दिया कि मैं दुबई जा रही हूं नौकरी के सिल्सले में। और दो दिन तक दुबई की फोटो बेस तरह और उसके दो दिन बाद मैंने इसके फोन को तोड़के फेक दिया। माय और शीतल की मर्डर केस में चार्च शीट फाइल करो। और दियान रहे कि फास ही नहीं तो कम से कम उमर कैट तो होनी ही चाहिए। इंस्पेक्टर, आप भूल रहे हैं कि मैं एक वकील हूँ और कोई ना कोई गंद फंद लगा करके वहां निकल जाए। ये केस इंसान की हैवानियत का एक जीता जाकता उधारन है। शीतल एक सीधी साधी जिंदगी चाहती थी जबकि नरेश, विजे और माया ने पैसे के लालच में घलत रास्ता चुना। अब मैं अनूप सोनी आपसे विदा लेता हूँ, फिर मुलाकात होगी Crime Patrol सतर्क में एक और नए केस के साथ। तब तक अपना और अपने परिवार का खयाल रखें, सतर्क रहें, सुरक्षित रहें और देखते रहें, Crime Patrol सतर्क। जैह।